तो रूपाली गांगुली और गौरव खन्ना स्टारर अनुपमा को तो आप जानते ही होंगे। और फ़िलहाल फ़िलहाल अभी नंबर वन पर चलने वाला सबसे ज़्यादा मशहूर शो हो चुका है। तो हालाँकि इन दिनों अनुपमा में चल रहा माया का ट्रैक दर्शकों को खास पसंद नहीं आ रहा है। बीते दिन भी रूपाली गांगुली के अनुपमा में दिखाया गया है कि माया अनुज के नज़दीक जाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी वहाँ पर माया को संपल मिल जाता है, संपत मिल जाता है। दूसरी ओर वनराज शाह अनुपमा से कहता है कि उसके आने से घर में खुशियाँ लौट आती है और वह चाहता है कि काश वह पुराना दिन वापस आ जाए। लेकिन बता दें कि रूपाली गांगुली के अनुपमा में आने वाले ट्विस्ट और टर्न यहीं समाप्त नहीं होते हैं। अनुपमा में वनराज की हरकतों पर अनुपमा उसे खरी खोटी सुनाती हैं। वह उसे बोलती हैं कि आप हमेशा पास्ट पास्ट करते रहते हैं ना, तो अपना भविष्य लेकर गड्ढे में गिर जाएँगे। मैं नहीं चाहती कि मेरे बीते हुए कल का कोई भी साया उस पर पड़े। मेरे ज़िंदगी के दरवाजे पर बोर्ड लगा है जिस पर लिखा है कि बुरी नज़र वाले अनुपमा के से सावधान। दूसरी ओर वनराज की हरकतों पर काव्या आँसू बहाती है और किसी को फ़ोन करके मिलने बुलाती है। उस, इस चीज़ को लेकर माना जा रहा है कि काव्या अपने एक्स पति से मुलाकात करेंगे। अनुपमा में दिखाया जाएगा कि संपत को देखने, देखते ही माया के हाथ पैर ढीले पड़ जाते हैं। वहीं माया से कहेगा कि तू इतने दिनों से थी कहाँ, तुझे पता है ना कि कहाँ कहाँ ढूंढा है मैंने तुझे। अनुज के पूछने पर संपत बताता है कि माया उसकी बीवी है और वह माया पर आरोप लगाते हुए कहता है कि इसने कई लोगों को अपने जाल में फंसाया है और अब तुझे फंसा रहा है। दूसरी ओर अनुपमा बार बार अनुज को फ़ोन मिलाने की कोशिश करती है, लेकिन माया की हरकत के कारण वह उसका फ़ोन नहीं उठा पाता। रूपाली गांगुली के अनुपमा में दिखाया जाएगा कि संपत माया की शॉल उसके शरीर से हटा देता है। यह देखकर अनुज का पारा चढ़ जाता है और वह औरत की बेइज्जती करने के लिए संपत की धुलाई करता है और उसे माया से दूर रहने के लिए कहता है। वहीं अनुज का ऐसा व्यवहार देखकर वह उसे गले लग जाती है। इतना ही नहीं, वह उसे भी कर देती है। यह सब देखकर अनुज उसे पीछे की ओर धक्का दे देता है और उसे हद में रहने के लिए कहता है।
धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।